नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एनबीटी ऑनलाइन में। मैं हूं आपके साथ बबीता झा। हम में से अधिकांश लोग अपनी कमाई का कुछ ना कुछ हिस्सा जो है सेव करते हैं, सेव करके निवेश करते हैं। निवेश बुरे वक्त के लिए, बच्चों की पढ़ाई के लिए, बेटी की शादी के लिए। अब जरा सोचिए कि आपने जो पैसे अपने बच्चे की पढ़ाई के लिए या बुढ़ापे के लिए बचा के रखा है, अगर वो डूब जाए तो क्या होगा? जो पैसे आपने पेट काट कर बचाए हैं वो अगर अंधेरे में खो जाए तो कैसा होगा? सोच के भी डर लगता है। लेकिन sahara scheme में निवेश करने वाले लाखों निवेशक सालों से इस डर को झेल रहे हैं, इस डर का सामना कर रहे हैं। जिन लाखों लोगों ने आंख मूंद कर सहारा में पैसा लगाया, आज वो दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। सहारा के इस स्कैम को समझे उससे पहले हमें सहारा के अर्श से फर्श तक की कहानी को समझना भी होगा। आज हम सहारा और Subrata Roy sahara की कहानी समझेंगे। बिहार के अररिया जिले में रहने वाले Subrata Roy sahara का मन पढ़ाई में लगता नहीं था। शुरुआती पढ़ाई लिखाई के बाद जो है वो कोलकाता और कोलकाता से फिर गोरखपुर पहुंच गए। साल 1978 का दौर था। Subrata Roy sahara ने अपने दोस्त के साथ मिलके एक छोटी सी कंपनी एक कमरे में दो कुर्सी और एक स्कूटर के साथ शुरू की। सहारा को सपने बेचने और पैसे से पैसा बनाने का गुण आता था। गरीब और मध्यम वर्ग के लिए लुभावने ऑफर पेश किए। हालात ऐसे थे कि जो लोग सौ रुपए की कमाई कर रहे थे वो भी अपनी कमाई से बीस रुपए बचा के सहारा की स्कीम में निवेश कर रहे थे। देश की गलियों गलियों में ये स्कीम मशहूर हो गए। लाखों की संख्या में लोग सहारा से जुड़ते चले गए। हालांकि साल 1980 में सरकार ने इस स्कीम पे रोक लगा दिया। ये वो दौर था जब Subrata Roy sahara ने हाउसिंग डेवलपमेंट सेक्टर में कदम रखा। फिर क्या था, एक के बाद एक सेक्टर तक उनके पंख फैलते चले गए। Real estate, finance, infrastructure, media, entertainment, health care, hospitality, real estate, real information technology और ना जाने कौन कौन से सेक्टर तक सहारा फैल चुका था। देश नहीं दुनिया भर में सहारा का डंका बज रहा था। 11 सालों तक सहारा टीम इंडिया की स्पॉन्सर बनी रही। अपनी लग्जरी लाइफस्टाइल के लिए Subrata Roy sahara हमेशा से मशहूर थे। पैसे कमाना और पैसे उड़ाना उन्हें अच्छे से पता था। उनकी पार्टियों में बड़े-बड़े बॉलीवुड सितारे, राजनीति जगत से जुड़े लोग, क्रिकेटर्स आम बात थी। अपने बेटे की शादी में ही उन्होंने 500 करोड़ रुपए खर्च कर दिए। पानी की तरह पैसा बहाया। अगर प्रॉपर्टी की बात करें तो अमेरिका के न्यूयॉर्क में, जी हाँ, अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में उनके 4,400 करोड़ के दो लग्जरी होटल हैं।
मुंबई में एम्बी वैली में 313 एकड़ का डेवलपमेंट साइट है। इसके अलावा मुंबई के बरसोवा में 113 एकड़ की जमीन है। लखनऊ में तो उन्होंने अपने आलीशान महल बना रखा है। लखनऊ के गोमती नगर में सुब्रत रॉय सहारा ने 170 एकड़ में अपना पूरा शहर बसा रखा है। देश के अलग अलग हिस्सों में सात एकड़ जमीन सहारा के पास है। सुब्रत रॉय सहारा राजा महाराजा की लाइफ जीते हैं। सहारा के पास ना केवल निवेशकों का बड़ा जाल है, उनके पास कर्मचारियों का एक विशाल नेटवर्क अगर कहें तो कम नहीं होगा। टाइम्स मैगजीन ने सहारा को रेलवे के बाद दूसरी सबसे ज्यादा नौकरी देने वाली कंपनी बताया था। 11 लाख, जी हां बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, 11 लाख से अधिक कर्मचारी सहारा परिवार का हिस्सा थे। लेकिन फिर किस्मत ने बाजी पलटी। हुआ कुछ ऐसा कि अर्श से फर्श तक पहुंच गए सहारा। किसी ने अंदाजा भी नहीं लगाया था खुद को सहारा श्री कहने वाले सुब्रत रॉय के दिन ऐसे फिरेंगे कि उन्हें जेल की सलाखों के पीछे जाना पड़ेगा। वो साल था 2009 जब सहारा ने कंपनी के लिए आईपीओ लाने की योजना बनाई। सहारा ने जब सेबी के पास आईपीओ के लिए आवेदन दिया तो सेबी ने उन्हें अपने कंपनी का बायोडाटा, जिसे नॉर्मली हम डीआरएचपी कहते हैं, उसे मांग लिया और फिर सहारा के बुरे दिन की शुरुआत हो गई। सेबी ने सहारा के जो दस्तावेज थे उसमें गड़बड़ी पाई। सहारा पर आरोप लगे कि उन्होंने निवेशकों से पैसा गलत तरीके से हासिल किया है। आरोप लगे कि सहारा ने अपने दोनों कंपनियों के तीन करोड़ निवेशकों से करीब चौबीस हजार करोड़ रुपए जुटाए हैं, जबकि ये कंपनियां शेयर बाजार में लिस्टेड ही नहीं थी। नियमों के उल्लंघन मामले में सहारा को बारह हजार करोड़ का जुर्माना लगा। सेबी ने जब सहारा के निवेशकों की डिटेल और दस्तावेज मांगे, जरा गौर करिएगा, जब डिटेल मांगे तो सहारा की ओर से 127 ट्रक डॉक्यूमेंट मुंबई भेजे गए। जो ट्रकों का आ, मैं कहूं कि जखीरा था वो इतना लंबा था कि मुंबई के बाहरी इलाके में जाम लग गए। कई घंटों की मशक्कत के बाद इस जाम को हटाया गया। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, जहां मशहूर वकील राम जेठमलानी ने सुब्रत रॉय सहारा की दलील पेश की। उन्होंने सुब्रत रॉय को बचाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन सफल नहीं हो सके। सुप्रीम कोर्ट का रुख सुब्रत रॉय सहारा के लिए सख्त बना रहा। सहारा को निवेशकों के पैसे पंद्रह फीसदी ब्याज के साथ लौटाने का आदेश दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के आदेश की अवहेलना करने पर फरवरी 2014 में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। दो साल जेल में रहने के बाद वो पेरोल पे बाहर आ गए, लेकिन इसका नुकसान सहारा के निवेशकों को हुआ। उनका पैसा कब मिलेगा, इस सवाल का जवाब किसी के पास नहीं है। सहारा का आरोप है कि सेबी ने उनके निवेशकों के पच्चीस हजार करोड़ अपने पास रखे हैं। सवाल और जवाब तो चल रहे हैं, लेकिन बीच में फंसे हैं लाखों निवेशक।